उधर एडिशनल एसएचओ गुरुदेव सिंह ने पीछा करके एक बड़ी मुश्किल से एक शख्स को पकड़ा है। आपको बता दें, ये बड़ी खबर इस वक्त की मिल रही है। लॉकडाउन को लेकर एक लड़का सुबह सुबह लॉकडाउन के दौरान गाड़ी लेकर निकला तो नाके पर खड़े पुलिस वाले ने उस शख्स को रोकने का इशारा किया, लेकिन उसने थाना के एसआई जो थे उनके साथ उन पर ये गाड़ी चला दी। कार सवार काफी दूर तक ASI को बोनट पर ऐसे घसीटता ले गया। एडिशनल एसएचओ गुरुदेव सिंह ने पीछा करके बड़ी मुश्किल से उन्हें पकड़ा। तो ये तस्वीरें जरा आप देखिए, कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन के बीच पंजाब के Jalandhar से ये दिल दहलाने देने वाली एक खबर है, जहां एक शख्स ने पंजाब पुलिस के एक ASI पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की है। किस्सा Jalandhar के एक चौक का है, जहां पर एक लड़का सुबह सुबह लॉकडाउन के दौरान गाड़ी लेकर निकला तो नाके पर जो पुलिस वाले खड़े थे उन्होंने उसको रुकने का इशारा किया, लेकिन वो रुका नहीं और ASI पर गाड़ी चढ़ाता हुआ चला गया। कार सवार काफी दूर तक ASI को बोनट पर ऐसा ही घसीटता हुआ ले गया। आप तस्वीरों में भी देख पाएंगे, हालांकि कुछ पुलिस वाले पीछे भी दौड़ते हुए नजर आए, उसको रोकने की कोशिश करते रहे। बोनट पर पुलिस वाला आपको दिख रहा है ASI है, लेकिन उसके बावजूद ये गाड़ी वैसे ही वहां से निकलती रही। लेकिन किसी तरह एडिशनल एसएचओ गुरुदेव सिंह ने पीछा करके बड़ी मुश्किल से इस शख्स को पकड़ा है। अब इस पर कार्रवाई भी जो होनी चाहिए वो होगी, लेकिन ये तस्वीरें दरअसल किस तरीके से ये कोरोना योद्धा जो आपकी सुरक्षा के लिए ही तैनात रहते हैं, उनके साथ इस तरीके की हरकत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए। ये दो तस्वीरें आपके सामने हैं, किस तरीके से ये ASI जो उनको रोकने की कोशिश करता रहा, ये शख्स गाड़ी बिना रोके आगे बढ़ता गया और बोनट पर ऐसे ही ये पुलिसकर्मी काफी देर तक घसीटता रहा। बाद में इस शख्स को पकड़ा गया है, काबू में किया गया और अब इस पर कार्रवाई भी होगी, जो कार्रवाई होनी होगी, क्योंकि लॉकडाउन का वक्त है। लोगों से कहा गया है कि घर पर ही रहे, लेकिन उसके बावजूद ये लोग मानने को तैयार नहीं। मोहित हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोहित, ये शख्स था कौन?
देखिए, ये युवक एक स्थानीय युवक है, इसकी पहचान की जा चुकी है और इसके ऊपर सख्त धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसमें जिसमें आप देखिए जो तस्वीरें सामने आ रही हैं अपने आप में बयां कर रही हैं कि पुलिस अपनी ड्यूटी कर रही थी सरकारी काम में बाधा डालने का और किसी को जानबूझकर किसी को चोट पहुंचाना, इन तमाम धाराओं के तहत इस पर एफआईआर दर्ज की गई है। इसके अलावा डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो पूरे पंजाब में लागू है, उसको भी अमल ना करने को लेकर, उसका उल्लंघन करने को लेकर इसके खिलाफ कार्रवाई की गई है। तो ये सख्त कार्रवाई की बात पुलिस कर रही है, गाड़ी को जब्त कर लिया गया है।
हम्म, लेकिन मोहित, जो तस्वीरें हम देख रहे हैं, ये शख्स काफी यंग, यानी एक तरीके से कह सकते हैं युवक ही दिख रहा है। ये उसने क्यों किया, ऐसा क्या था कि उसने कार नहीं रोकी, क्या इस बारे में भी कोई जानकारी मिल पाई?
देखिए, फिलहाल इस पूरे बात की पुलिस जांच कर रही है और ये युवक क्या नशे में था, इसके मेडिकल भी करवाया जा रहा है और उसके बाद ये क्लियर हो पाएगा कि क्या इसने ये हरकत नशे में की या इसने जानबूझकर की, क्योंकि पुलिस वहां पर उसको पहले समझा रही थी, उसकी पुलिस के साथ बहस हुई और उसके बाद ही इसने इस घटना को अंजाम दिया। हालांकि पंजाब पुलिस कोशिश कर रही है कि जहां पर भी लोग उनसे बहस करने की कोशिश करते हैं तो वो उसको अवॉइड करते हैं और उस पूरे घटनाक्रम को वो कैमरे में भी शूट कर लेते हैं ताकि कल को कोई ऐसी बात हो, उनके पुलिस के ऊपर कोई सवालिया निशान खड़े हो तो वो जवाब दे सकें। और इस पूरी घटना में भी यही देखने को मिला।
तो ये तस्वीरें जरा देख लीजिए, एक कोरोना योद्धा जो 24 घंटे सड़क पर खड़े होकर आपको ये समझा रहा है कि लॉकडाउन का पालन कीजिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, हम ही में से ऐसे हैं जो मानने को तैयार नहीं हैं, चीज़ों को समझने को तैयार नहीं है। लॉकडाउन देखिए आप, तीसरा पार्ट टू यहाँ पर लाना पड़ा है, पार्ट थ्री लाना पड़ा है, माफ कीजिए, लेकिन उन सब के बावजूद स्थिति की गंभीरता को लोग नहीं समझ रहे। और किस तरीके से ये युवक ही दिख रहा है जो आपको तस्वीरों में, ये काफी देर तक ऐसे ही बोनट पर जो ASI उनको लेकर घसीटता रहा, काफी देर तक पुलिस की टीम भी उसके पीछे भागती रही और बड़ी मुश्किल से उसे पकड़ा गया है। अब जांच की जा रही है कि क्या ये नशे में था या इसने होशो हवास में ऐसी हरकत की है, इसके खिलाफ अब कार्रवाई भी की जाएगी। लेकिन ये बेहद ही शर्मनाक, जहां पुलिस वाले के साथ ऐसी हरकत हुई, पुलिस वाले को घसीटते हुए ये कार काफी दूर तक ले गया। मोहित, कार्रवाई के नाम पर इसको क्या है, अभी गिरफ्तार कर लिया गया है, हिरासत में लिया गया है, अब कार्रवाई क्या हो रही है इसके खिलाफ?
देखिए, युवक को गिरफ्तार किया जा चुका है और जो अभी हमारे पास जानकारी है कि पुलिस इसमें एक लीगल वर्जन भी ले रही है कि क्या इस युवक के ऊपर 307 यानी हत्या के प्रयास का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए, क्योंकि ये सीधे तौर पे जो पुलिसकर्मी था उसको अपनी कार के बोनट के ऊपर घसीटता हुआ आगे लेकर गया है। लेकिन सरकारी काम में बाधा पहुंचाना, पंजाब में कर्फ्यू लगा है, एक जो धारा 188 है उसका उल्लंघन, जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसका भी उल्लंघन, क्योंकि उस दौरान जो भी आपको सरकार नसीहत देगी, जो भी दिशा निर्देश देगी उसको आपको मानना है, लेकिन उन सबका उल्लंघन किया है, रैश ड्राइविंग है, इन सब तमाम सख्त धाराओं में एफआईआर दर्ज करने का जो प्रोसेस है फिलहाल जारी है और इस युवक को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया गया है।
मोहित, जो ASI जो बोनट पर नजर आ रहे हैं वो ठीक है?
जी, उनको मामूली चोटें आई हैं और उन्होंने काफी हिम्मत के साथ काम लिया और वो कार के साथ लटके रहे। उन्होंने इस, इस आरोपी को भागने नहीं दिया और इस दौरान जो पीछे जो पुलिस की टीम थी उन, उन्होंने भी इस गाड़ी का को फॉलो किया और इसको गाड़ी को रोककर इस युवक को गिरफ्तार कर लिया गया।
तो ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं पंजाब के Jalandhar की ये तस्वीरें हैं और ये तस्वीरें दरअसल क्या हुआ है जरा एक बार फिर से मैं आपको बता दूं। ये शख्स जो काली गाड़ी में दिख रहा है आपको, दरअसल ये वहां से निकल रहा था और उसको समझाया गया रोककर कि भाई लॉकडाउन है, आप घर से बाहर ना निकले, लेकिन इसने ना मानते हुए गाड़ी को आगे बढ़ा दिया, जिसमें ASI जो एक वहीं पर खड़े थे उसको समझा रहे थे वो बोनट पर गिर गया और उसके बाद इसने गाड़ी रोकी नहीं और पूरी स्पीड से गाड़ी को आगे बढ़ाता रह गया और ASI भी माने नहीं, वो तब तक वहीं पर बोनट से लगे रहे, लेकिन उसके साथ साथ पुलिस वाले जो थे वो भी पीछे दौड़ रहे थे। काफी कोशिशों और मुश्किल के बाद इस गाड़ी को रुकवाने में ये लोग कामयाबी हासिल कर पाए और उसके बाद इस शख्स को फिलहाल निकाला गया और पहले तो वहीं पर उसकी थोड़ी पिटाई हुई और उसके बाद उसको गिरफ्तार कर लिया गया है और अब इसके खिलाफ मामला भी दर्ज करके इस पर कार्रवाई की जा रही है। मोहित, जिस तरीके से आप बता रहे थे कार में हम देख पा रहे हैं एक ही ये शख्स था जो बैठा हुआ था, पहले आप बता रहे हैं इससे बहस भी हुई थी पुलिस वालों की।
देखिए, जिस भी पुलिस नाके से आप गुजर रहे हैं तो वहां पर पुलिस आपको रोकती है, जहां पर आपके बाहर निकलने का कारण पूछा जाता है। आपके पास अगर कोई कर्फ्यू पास है तो वो आपको पुलिस को दिखाना होता है, और अगर आपके पास कर्फ्यू पास नहीं है और आपको को बहुत ज्यादा इमरजेंसी है, जो पुलिस को लगता है कि ये जो व्यक्ति निकला है वो बिल्कुल सही है, वो किसी जरूरी काम से घर से बाहर निकला है, तो उसको आगे जाने दिया जाता है। लेकिन इस केस में जब इस युवक से पूछताछ की गई तो ये कोई ऐसा ठोस कारण नहीं दे सका कि वो बाहर क्यों निकला है, कहां पर जा रहा है, क्या उसके बाहर जाने की वजह है। और उसके बाद उसकी पुलिसकर्मियों से बहस हुई, जिसके बाद इसने जब गाड़ी अपनी आगे बढ़ाने की कोशिश की तो पंजाब पुलिस के जो वहां पर कर्मचारी मौजूद थे उन्होंने आगे इसका रास्ता रोकने की कोशिश की। जब भी ये नहीं रुका तो वो गाड़ी के ऊपर लटक गए और ये पुलिसकर्मी को अपने साथ गाड़ी पर लेकर आगे बढ़ गया। और उसके बाद जो बाकी वहां पर नाके पर पुलिसकर्मी थे उन्होंने पीछा किया और इस युवक को काबू किया, गाड़ी को रुकवाया।
तो ये पुलिस के जवान को कुचलने की कोशिश, पंजाब के Jalandhar की ये तस्वीरें, ये शख्स हालांकि बाद में मेहनत के बाद, कड़ी मेहनत के बाद इस शख्स को पकड़ लिया गया है, इसको गिरफ्तार कर लिया गया है और अब इस पर कार्रवाई हो रही है।